मेरे पहरे देश्वासियों, कुछी दिन पहले मैंने एक वीडियो देखा, वो वीडियो पस्चिम मंगाल के वेश्ट मिदनापुर्स्तित नया पिंगला गाउं के एक चित्रकार सरमुद्दिन का था, वो प्रसंदता व्यक्त कर रहे थे कि रामायन पर बनाई उनकी पैंटि दो लाख रुपे में भीकी है, इससे उनके गाउंवालों को भी काफी खुशी मिली है, इस वीडियो को देखने के बाद मुझे इसके बारे में और अधिक जानने की इत्सुकता हुई, इसी करम में मुझे पस्चिम मंगाल से जोड़ी एक बहुत अच्छी पहल के बारे मे जानकारी मिली, जिसे मैं आपके साथ जरूर साजा करना चाहूँगा। बर्शौप आयोजित की, मुझे यह भी बताया गया कि इनक्रेडिबल इंडिया विकेंड गेट्वेक के दोरान हैंडी क्राप्स की जो कुल बिक्री हुई, वो हस्त सिल्पकारों को बहत प्रोसाइद करने वाली हैं। चित्र कला को सिखना शुरू किया और उसमें निफुनता हासिल कर ली हैं। लेकिन क्या आप जानते हैं कि उन्होंने पेंट कहां किया। सौफ्ट स्टोन्स, सौफ्ट स्टोन्स पर कॉलेज जाने के रास्त में भागेश्री को इस सौफ्ट स्टोन मिले। उन्होंने इन्हें एकत्र किया और साफ किया। बाद में उन्होंने रोजाना दो गंटे इन पत्थरों पर पट्ट चित्र स्टाइल में पेंटिंग की। वह इन पत्थरों को पेंट कर उन्हें अपने दोस्तों को गिप करने लगी। लोकडाउन के दोरान उहना ने बॉतलों पर भी पेंट करना शुरू कर दिया अब तो वो इस आर्ट पर बक्षवबिक आयुजित करती हैं कुछ दिन पहले ही सुभाज बाबू की जेनती बर भागिस्री ने पत्थर पर ही उन्हें अनोखी सरधांजली दी मैं भविश के उनके प्रयासों के लिए शुपकामना ही देता हूँ आर्ट एंड कलस के जरिये बहुत कुछ नया सिखा जा सकता है किया जा सकता है जारखन के दुमका मैं किये गए एक ऐसे ही अनुपम प्रयास के बारे में मुझे बताया गया यहां मिडल स्कूल के एक प्रिंसिपल ने बच्चों को पढ़ाने और सिखाने के लिए गाउं की दिवारों को ही अंग्रेजी और हिंदी के अक्षनों से पेंट करवा दिया साथी उसमें अलग-अलग चीत्र भी बनाए गये हैं इससे गाउं के बच्चों को काफी मदद मिल रही है मैं ऐसे सभी लोगों का अभिननन करता हूं जो इस प्रकार के प्रयासों में लगे है